पाकिस्तान में आर्थिक संकट गहराता जा रहा है। महंगाई की वजह से लोग सोने की खरीदारी कर रहे हैं, जिससे सोने के भाव आसमान छू रहे हैं। आपको बता दें कि पाकिस्तान में दस ग्राम सोने की कीमत रिकॉर्ड एक लाख साठ हजार पांच सौ रुपए तक पहुंच गई है। पाकिस्तानी रुपए में कमजोरी और अर्थव्यवस्था को लेकर नए जोखिम सामने आने से निवेशकों के बीच में चिंताएं भी बढ़ गई हैं और सोने की मांग भी बढ़ी है।
जा रहा है लोगों को।
जिन सड़कों पर गाड़ियां फर्राटा भरती थीं, वहां सेना की नाव चल रही है। आसमान से इतना पानी बरसा कि घरों के बाहर लगी गाड़ियां पूरी तरह डूब गईं। मकानों के अंदर दो से तीन फीट तक पानी भर गया, जिससे लोगों को कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।
खाने पीने का सामान, दूध, जो भी नेसेसरी चीज़ें हैं वो लेके आ रहे हैं।
हालांकि वहां सेना की कई टीमें लोगों को निकालने में जुटी हैं। इसके अलावा पानी निकालने के लिए प्रशासन की तरफ से वहां
किसान ने उगाई फसल की कीमत तय करेगा किसान। किसान खुद अपना मालिक बनना चाहिए। फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड करें और खुद अपना मालिक बने।
पंप भी लगाए गए हैं। लेकिन परेशानी यह है कि बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही, जिसकी वजह से कॉलोनियों के अंदर पानी का स्तर बढ़ता ही जा रहा है। बताया गया कि जोधपुर में बीते पंद्रह दिन में सबसे ज्यादा बारिश रिकॉर्ड की गई। तीन दिनों के अंदर वहां करीब दस इंच पानी बरस चुका है। और यही वजह है कि बारिश बंद होने के बाद भी न्यू रूपनगर के हालात बिगड़ते जा रहे हैं। हर तरफ सिर्फ पानी ही पानी दिखाई दे रहा है। हालांकि सेना के जवान नाव से घर घर जाकर लोगों को रेस्क्यू करने में जुटे हैं।
आर्मी की टीम यहाँ पर लगी हुई है और कोशिश कर रही है। यहाँ पर एक एक को मुनादी करके पूछा जा रहा है कि क्या आप चलना चाहेंगे। जिन
वहीं भारी बारिश की वजह से परेशानियों में घिरे लोगों ने प्रशासन पर जमकर अपनी भड़ास निकाली।
करीब चार दिन हो गए हैं, बहुत ही बुरे हालात है, ना लाइट है, ना कोई बाकी कोई व्यवस्थाएं हैं, ना प्रशासन का कोई आदमी आया है। एक आए।
सिर्फ न्यू रूपनगर ही नहीं बल्कि शहर की दर्जनों कॉलोनियां जलमग्न हैं और वहां भी रेस्क्यू ऑपरेशन चलाकर लोगों को निकाला जा रहा है। इस बीच हिमाचल प्रदेश के कुल्लू में पहाड़ से आए कीचड़ के सैलाब ने लोगों की मुश्किलों को बढ़ा दिया। भारी बारिश के बाद बादल फटने और जमीन खिसकने की वजह से कई घर वहां बर्बाद हो गए, जबकि कुछ घरों के ऊपर मलबा जमा हो गया। कुल्लू के चिनाईघाट गांव से तबाही का एक वीडियो सामने आया, जिसमें पहाड़ से पानी के साथ मलबा तेजी से गांव की तरफ बढ़ता दिखाई दिया। पानी के तेज बहाव के साथ आया मलबा इतना ज्यादा था कि देखते ही देखते वहां बने घरों की सूरत बदल गई। चारों तरफ सिर्फ कीचड़ वाला मलबा ही फैला नजर आया। पहाड़ों पर रुक रुक कर हो रही बारिश की वजह से आए कीचड़ के सैलाब से कई घर बर्बाद हो गए। लैंडस्लाइड की आफत के बाद कुछ इलाकों में सड़कों पर इतना मलबा जमा हो गया कि लोगों का पैदल चलना भी मुश्किल हो गया। लगातार हो रही बारिश और लैंडस्लाइड के बाद अलर्ट हुए प्रशासन ने चिनाईघाट गांव को खाली करवा लिया। उधर उत्तराखंड के कई इलाकों में पहाड़ खिसकने की घटनाओं ने लोगों की मुसीबतें बढ़ा दी। पहाड़ों पर लगातार हो रही बारिश की वजह से जगह जगह लैंडस्लाइड का खतरा बना हुआ है और कुछ जगहों पर तो हालात इस कदर बिगड़ चुके हैं कि पहाड़ों से लगातार बड़े बड़े पत्थर गिर रहे हैं। कुछ इसी तरह की घटना चमोली में भी हुई। वहां कर्णप्रयाग के पास कुमाऊं को जोड़ने वाली सड़क पर पहाड़ का विशाल हिस्सा आ गिरा।
जिस वक्त पहाड़ खिसका वहां कुछ लोग मौजूद थे जिन्होंने इस घटना को अपने मोबाइल में कैद कर लिया। वो वहां से गुजर ही रहे थे कि तभी पहाड़ टूटकर नीचे गिर गया। ये मंजर देखकर वो घबरा गए। उन्होंने अपने पैर पीछे की तरफ खींच लिए। इस घटना के बाद वो रास्ता बंद हो गया और लोगों के वहां से आने जाने पर रोक लगा दी गई।